History of ICBN और ICN. नमस्कार, मैं डॉक्टर Praveen Mohil पिछले 20 साल से टेक्सोनॉमी स्पेशल पेपर को आप जैसे स्टूडेंट को टीच कर रहा हूँ और आप जैसे स्टूडेंट से और लिटरेचर से और डिफरेंट जो सोर्स हैं उनके, उनसे जो मैंने सीखा वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। और यहाँ पर मैं टेक्सोनॉमी का जो मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है, जिसको हम कहते हैं ICBN, या जो टेक्सोनॉमी का जो परिभाषा आती है टैक्सोन प्लस नोमी, यानी कि नोमी मतलब nomenclature, तो उसका जो पूरा कॉन्स्टिट्यूशन है और उस कॉन्स्टिट्यूशन की हिस्ट्री के बारे में हम आज पढ़ने वाले हैं। तो इस पूरे लेक्चर में हम ये देखेंगे कि ICBN से ICN कैसे बना। अभी रिसेंट में नाम है ICN, और ये जो पूरी जर्नी है ये है सत्रह सौ सैंतीस से लेके 2017 तक की। इसके साथ हम ये भी देखेंगे कि ICBN के प्रिंसिपल्स कौन-कौन से हैं और preamble क्या है और इसके डिफरेंट कोड्स जो हैं और किस कोड में क्या इंपॉर्टेंट बात कही गई जो आपके एमएससी या बीएससी या कॉम्पिटिटिव पर्पज से आपके लिए यूजफुल हो सकती है। और साथ ही जानेंगे कि जो लेटेस्ट कोड जो 2017 का चाइना में हुआ उसकी क्या फाइंडिंग रही और अगला कोड जो प्रस्तावित है 2024 में वो कहाँ होगा। सबसे पहले हम बात करते हैं preamble यानी कि प्रस्तावना। और प्रस्तावना में सबसे पहले बात ये कही गई कि जो बॉटनी को प्रिसाइज और सिंपल nomenclature सिस्टम की आवश्यकता है, यानी कि ICBN के द्वारा ये कोशिश की गई और ये रखा गया कि जो nomenclature है वो सिंपल हो, सिस्टम पूरा और एग्जैक्ट हो, कहीं पर भी कंफ्यूजन नहीं हो और स्टेबल मेथड हो। मीन्स ऐसा नहीं कि आज कुछ अलग रूल है उसके बाद कुछ अलग कुछ अलग, तो एक स्टेबल सिस्टम बन जाए। और इसमें सिद्धांत बनाए गए जिसको हम कहते हैं प्रिंसिपल्स। वो जो प्रिंसिपल हैं वो पूरे nomenclature के जितने भी रूल हैं, यानी कि जब भी आपको नामकरण में कोई दिक्कत आती है, अब आप जो भी रूल फॉलो करते हैं, जो भी नियम लगाते हैं, तो वो सारे नियम की जो बैकबोन है वो है प्रिंसिपल्स ऑफ nomenclature. और उस बैकबोन को और अधिक मजबूती देने के लिए, यानी कि उसकी डिटेल स्ट्रक्चर को समझाने के लिए रूल्स बनाए गए और रूल्स को फर्दर एक्सप्लेन करने के लिए आर्टिकल्स बनाए गए और उस बैकबोन को स्ट्रेंथन करने के लिए और आगे के लिए हमेशा हमेशा के लिए उसको अपडेट करने के लिए रिकमेंडेशंस रखी गई। तो आपसे अगर पूछा जाए कि रिकमेंडेशंस क्या होती हैं, तो रिकमेंडेशंस वो चीज़ हैं कि जो साइंटिस्ट हैं, एक्सपर्ट हैं, वो रूल्स में कुछ अमेंडमेंट की बात करते हैं, कुछ वो चेंजेस के बारे में बात करते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट बात ये रखी गई इस preamble में कि जो nomenclature है वो सबके लिए इक्वली अप्लाइड होता है, जहाँ पर जिस ऑर्गेनिज्म को हम प्लांट कंसीडर करते हैं उस लागू होगा। इसके बाद एक बड़ा सेगमेंट आता है कि जो हमारे कल्टीवेटेड प्लांट्स हैं यानी कि कल्टीवार्स हैं, तो उनके लिए अलग से एक स्पेशल प्लांट का सेगमेंट तैयार किया गया, जिसको अलग से रूल्स की एक पूरा सेट बना हुआ है जो कल्टीवेटेड प्लांट्स को डील करता है। साथ में preamble ये भी कहता है कि अगर आप किसी चीज़ में चेंज करते हैं तो आपको बाकायदा रीजन देना पड़ेगा, तब आप किसी चीज़ में चेंज ला सकते हैं। और दूसरी बात कि in the absence of relevant rule और where the consequences of rules are doubtful established custom is followed. यानी कि इसका मतलब है कि जो uh, पहले से जो लोग काम कर रहे हैं उनका जो एक्सपीरियंस है या उन्होंने जो रूल्स को फॉलो किए हैं उन रूल्स को लागू कर सकते हैं जब हमारे पास प्रेजेंट रूल में कहीं कंफ्यूजन की स्थिति बनती है। अब आते हैं प्रिंसिपल पे। केवल छः, देर आर ओनली फाइव छः प्रिंसिपल हैं, ध्यान रखिएगा। तो ये छह प्रिंसिपल्स यहाँ पे गलती से पाँच छप्पे में चार रिपीट हो गया है। पहला प्रिंसिपल क्या कहता है? पहला प्रिंसिपल कहता है कि जो यहाँ पे बच्चे ध्यान रखेंगे कि जब एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो ध्यान से बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं प्रिंसिपल और रूल में। यहाँ मैं दोबारा बता दूं कि ICBN के तीन पार्ट हैं, पहला है प्रिंसिपल, दूसरा है रूल्स और तीसरा है रिकमेंडेशन। तो रूल्स और प्रिंसिपल अलग अलग हैं। क्यों? रूल हैं टिके होते हैं प्रिंसिपल पे और प्रिंसिपल केवल छह हैं। तो पहला प्रिंसिपल है कि algae, fungi और प्लांट, ये मैं एज पर 2017 के बात कर रहा हूँ। algae, fungi और प्लांट का जो nomenclature है वो जूलॉजी और प्रोकैरियोट से इंडिपेंडेंट है। यानी कि जूलॉजी में क्या रूल फॉलो हो रहे हैं उससे हमें आ, आ, कोई मतलब नहीं है, और प्रोकैरियोट के लिए जो रूल फॉलो हो रहे हैं वो हमें लागू करने की जरूरत नहीं। यानी कि जूलॉजी और प्रोकैरियोट के सिस्टम अलग हैं और हमारे algae, fungi और प्लांट यानी कि यूकैरियोटिक प्लांट है इसके रूल अलग हैं। यानी कि हम दोनों एक दूसरे को इंटरफेरेंस नहीं करते, वो दोनों अलग अलग जगह पे स्वतंत्र हैं अपने अपने रूल्स को फॉर्म करने में और अप्लाई करने में। नंबर दो, जो प्रिंसिपल कहता है कि the application of names of taxonomic groups is determined by means of nomenclature type. यानी कि जो जितने भी टैक्सा बनते हैं उन टैक्सा के nomenclature के रूल स्पेसिफाइड हैं, वो रूल फॉलो होने चाहिए।
नंबर तीन ये कहता है जो प्रिंसिपल ऑफ पब्लिकेशन, यानी कि जिसको हम कहते हैं सिंपल भाषा में प्रिंसिपल ऑफ प्रायोरिटी, वो इम्प्लीमेंट होगा। ठीक। नंबर चार कि जो टैक्सोन जो बनेगा उसका जो भी पर्टिकुलर सिचुएशन है, पोजीशन है या रैंक है, उसको केवल एक ही नाम मिलेगा, सिवाय कुछ एक्सेप्शन के। सिवाय कुछ एक्सेप्शन के प्रत्येक टैक्सोन का एक ही नाम सही होगा और सही वही होगा जो वैलिड होगा, और वैलिड वो होगा जिसने रूल्स को फॉलो किया है। नंबर पाँच पे कि जो साइंटिफिक नेम जो हैं, यानी कि जो बॉटनिकल नेम है, वो आ, उनको लैटिन भाषा में ही करना है, यानी कि उनको लैटिनाइज करना जरूरी है। बेसिकली वो किसी भी भाषा में लिखे गए हों, उसको हम कहते हैं लैटिन डायग्नोसिस आगे जाके रूल में। और नंबर छः पे जो आएगा, ये कहते हैं कि rules of nomenclature are retroactive unless expressly limited, यानी कि रूल्स हैं वो रिट्रोएक्टिव अनलेस एक्सप्रेसली लिमिटेड। इस प्रिंसिपल के बाद हम हिस्ट्री के सेगमेंट पे एंटर करते हैं और इसकी जो हिस्ट्री की शुरुआत है, इसके ICBN या ICN के इतिहास की शुरुआत होती है 1588 में बोहिन के द्वारा पिनाक्स लिखा गया। बोहिन के द्वारा पिनाक्स लिखा गया और इस पिनाक्स के यानी कि बोहिन ने जो रूल्स रेगुलेशन बताए थे nomenclature के, उसी को लीनियस ने फॉलो किया, जिसको हम कहते हैं species plantarum या species plantarum. और लीनियस की जो ये बुक है species plantarum, ये सत्रह सौ तिरपन में आई और उससे पहले आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि लीनियस की जो पहली बुक थी उसका नाम था क्रिटिका बोटेनिका, जो 1737 में आई, और दूसरी थी फिलोसोफिया बोटेनिका जो 1751 में आई। इसके बाद जो एपीडी कैंडोले ने इस ICBN यानी कि इस ऑर्गेनाइजेशन को खड़ा करने के लिए, यानी कि रूल्स के फॉर्मिंग करने के लिए एक बुक लिखी जिसका नाम था थ्योरी एलिमेंट्री डी ला बोटनिका। यानी कि इसको एक स्टोरी फॉर्म में कहें कि एक व्यक्ति थे जिनका नाम था बोहिन, उनके दिमाग में एक आइडिया आया, उन्होंने कुछ रूल्स बनाए और उन रूल को स्ट्रांगली फॉलो किया लीनियस नाम के व्यक्ति ने, और उसके बाद उसका एक ऑर्गेनाइजेशन लेवल पे लागू करने का विचार आया एपी डी कैंडोले का। और फिर एपी डी कैंडोले के जो सन हैं अल्फोंजे डी कैंडोले, उन्होंने एक पहली बार अठारह सौ सड़सठ में पेरिस के अंदर एक इंटरनेशनल बॉटनिकल कांग्रेस का आयोजन किया।
फर्स्ट इंटरनेशनल बॉटनिकल को एक्सेप्ट कर लिया गया। ये बात है 1867 और 1867 के बाद एक लंबा समय रहा, यानी कि समय निकलता गया और अमेरिकन और ब्रिटिश बॉटनिस्ट जो अलग-अलग हो गए, यानी कि deviated from rules and they started practising the unwritten law named Q rule, यानी कि अमेरिकन और ब्रिटिशर के बीच में एक मतभेद पैदा हो गया, लागू होगा। वियना में इकट्ठे हुए 1905 के अंदर, और जो वियना कोड है यानी कि थर्ड आईबीसी के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो मैं शेयर कर रहा हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कि the establishment of Linnaeus species plantarum by the starting point for vascular plant, यानी कि जो हमारे वेस्कुलर प्लांट के लिए कह दिया गया कि जो लीनियस की जो species plantarum बुक में जो रूल्स फॉलो किए गए हैं वो सारे रूल मान्य हैं, हम उसी पैटर्न पे ही nomenclature का काम करेंगे। नंबर दो की nomina generica conservanda by which generic name having a wide use would be conserved over earlier but less well known name. यानी नोमिना जेनरिका कंजर्वेंडा का मतलब है, नोमिना मतलब नेम, जेनरिका यानी कि जीनस, कंजर्वेंडा यानी कि उनको कंजर्व कर दिया, यानी कि उसको सुरक्षित कर दें, रिजर्व कर दें। यहाँ पे ICBN की एक मंशा ये है कि जो नेम पॉपुलर हैं, जो नेम पॉपुलर हैं, जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, जयपुर में आप कहीं कहते हैं सिंधी कैंप जाना है तो आपको कोई भी ऑटो वाला या कोई भी आपको सिंधी कैंप पहुंचा देता है, ठीक है, किसी से रास्ता पूछेंगे तो सिंधी कैंप पूछते पूछते जा सकते हैं। अब सिंधी कैंप में एक्चुअल वहाँ पे कोई ऐसा कैंप अभी नहीं है, इस वक्त नहीं है, बट वो नाम है, हो सकता है कभी रहा हो, एक्चुअल वहाँ बस स्टैंड एरिया है। तो बिल्कुल वैसे ही आ, हमने क्या किया कि कुछ नाम जो पॉपुलर थे, कुछ नाम जो पॉपुलर थे उनको रिजर्व कर दिया गया आम आदमी की सुविधा के लिए, आम जन की सुविधा को ध्यान में रखते हुए। तो नोमिना जेनरिका कंजर्वेंडा यानी कि जो जेनरिक नेम है उनको कंजर्व करने की बात यहाँ पे रखी गई और ये कहा गया कि इनके ऊपर हम नए नाम नहीं देंगे। और तीसरी बात कि जो टोटोनिम है उसको बैन कर दिया गया कि हम टोटोनिम अलाउड नहीं है, और requirement that name of new taxa be accompanied accompanied by a Latin diagnosis, यानी कि लेटिन डायग्नोसिस मैंडेटरी हो गया। लेटिन डायग्नोसिस की बात पहले दिन से चली आ रही है कि 1907 के बाद, 1912 के बाद और एक्सेप्ट कर लिया गया। हम आ गए हैं 1947 पे, और 1947 में हुआ एम्स्टर्डम कोड। और ये जो 1947 का एम्स्टर्डम कोड है, इट वाज ये छठी आईबीसी है, सिक्स्थ, और इसके अंदर ये डिसीजन लिया गया कि it was resolved that from January first 1935 name of new group of recent plant except the bacteria are considered as valid published only when they are accompanied by Latin. यानी कि ये कह दिया गया कि 1 जनवरी 35 के बाद तो एक्सेप्ट ही वही होगा, वैलिडली पब्लिश ही वही होगा जो लैटिनाइज हुआ है, अदरवाइज नॉट अलाउड। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, पहले हम पढ़ रहे थे नोमिना जेनरिका कंजर्वेंडा, यहाँ पे ये बात आई <coughs> कि नोमिना स्पेसिफाइड कंजर्वेंडा यानी स्पेसिफाइड कंजर्वेंडा यानी कि नोमिना स्पेसिफिका कंजर्वेंडा यानी कि कुछ स्पीसीज के नाम को भी कंजर्व कर दिया जाए, ये बात भी आई यहाँ पर। और इसके बाद 1952 में स्टॉकहोम कोड हुआ और स्टॉकहोम कोड की एक खास बात है जो आपको स्क्रीन पे रेड दिखाई दे रही है, the word taxon was introduced for the first time to designate any taxonomic group और एंटिटी, यानी कि टैक्सोन को आ, ये समझें कि कानूनी रूप से आई ICBN ने 1952 में इसको इम्प्लीमेंट किया, एक्सेप्ट किया। हालांकि टैक्सोन तो पहले दिन से ही काम आ रहा था। अब हम आ गए हैं 1956, it was Paris code, Paris code. और आपको याद है कि पहला कोड कौन सा था, ठीक है। अब 1956 में आ, ये आ, जो कोड हुआ, इसमें कुछ बातें इंपॉर्टेंट आई। इसमें ये आया कि जो हमारा जो आईबीसी होगा उसको इंग्लिश, फ्रेंच और जर्मन में भी पब्लिश किया जाएगा, ये चीज़ आई। उसके बाद जो preamble और प्रिंसिपल को रूल से अलग कर दिया गया, यानी कि ये जो ऑफिशियल जो इसका ICBN का जो पब्लिकेशन होता है उसके रिगार्डिंग बात है ये। और फिर recommendations was the major feature of this code, यानी कि इस कोड में रिकमेंडेशन पे फोकस किया गया, क्योंकि 1956 तक आते आते हमारे पास बहुत सारे इक्विपमेंट आ गए और बहुत सारी हमारे पास एडवांसमेंट आ गए, तो रिकमेंडेशन पे फोकस करना जरूरी था, जो 1956 में किया गया। इसके बाद अपेंडिक्स सेकंड जोड़ा गया जिसका नाम है नोमिना जेनरिका कंजर्वेंडा एट रेजिसिएंडा, यानी कि वो जो जेनरिक नाम कंजर्व हों जो रिजेक्टेड हो गए हों, वाज अमेंडेड एंड सप्लीमेंटेड, यानी कि इस अपेंडिक्स सेकंड को भी ऐड करा गया। और छप्पन के बाद आ गया 1961 में मॉन्ट्रियल कोड, और मॉन्ट्रियल में जो ICBN हुआ, जो आईबीसी हुआ, उसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात ये आई कि appointed a special committee to study the question of conservation of family name. यानी कि आप जो पढ़ते हैं कि भाई आ, कुछ फैमिलीज के जो दो नाम हैं, जैसे आप कहते हैं एस्ट्रेसी कंपोजिटी, तो यहाँ पर ये 61 के अंदर फैमिली नेम को कंजर्व किया गया, यानी कि Nomina Familiarum Conservanda for angiosperm as appendix second was introduced. And in this code it was specified that the naming of fossil plants should follow the same line as that of recent one. यानी कि इससे पहले फोसिल्स के आ, को ट्रीट अलग प्रकार से ट्रीटमेंट मिलता था और अब यहाँ पे फोसिल्स को भी इक्वल रूल्स में रखा गया, यानी कि सेम मेथड को फॉलो किया जाएगा nomenclature में। ये बात निकल के आई मॉन्ट्रियल कोड 1961 में। अब हम आ गए 1966 में एडिनबर्ग कोड। पूरी एडिनबर्ग कोड है, इसकी जो खास बात है वो ये कि आ, एक बुक है जस्सी जेनरा प्लेंटरम, यानी कि जेनरा प्लेंटरम बुक है जो जस्सी की है, is the starting point for family name, यानी कि इस जेनरा प्लेंटरम में जो फैमिली के नाम रखे गए थे उनको स्टार्टिंग पॉइंट माना गया। और क्या माना गया कि नोमिना फैमिलियरम कंजर्वेंडा इस लिस्ट को लॉन्च हो गई और बहुत सारे एग्जाम्पल दे दिए गए, और साथ में कुछ फैमिली के नाम की जो स्पेलिंग थी उनको भी इम्प्रूव रख दिया गया, यानी कि इम्प्रूव हो गई। और सबसे इम्पोर्टेंट बात, एक ग्लोसरी को प्रिपेयर किया गया, एक ग्लोसरी को प्रिपेयर किया गया ताकि आपको ICBN की तरफ से डिफाइंड ऑथोराइज परिभाषा भी आपको मिल सके। अब हम आ गए हैं सिएटल कोड में 1972 में, और सिएटल कोड की जो इम्पोर्टेंट फाइंडिंग है वो आ, मैं तीन चार वर्ड में बताऊंगा। आ, पहली है कि टोटोनिम पे काम हुआ, दूसरा कि जो सुपरफ्लस नेम थे उनको हटा दिया गया और हाइब्रिड्स के nomenclature पे फोकस रखा गया, और word autonym was introduced in this code. Autonym जो वर्ड पढ़ते हैं यानी कि ऑटोमेटिकली एस्टेब्लिश्ड नेम हो जाते हैं, वो पहली बार इंट्रोड्यूस किया गया 1972 के अंदर।
अब 1978 में लेनिनग्रेड में आ गए हैं हम, और ये लेनिनग्रेड 78 में पब्लिश हुआ और ये आईबीसी हुई 1975 के अंदर हुई। और इसमें दो बहुत इंपॉर्टेंट बातें थी 75 की। The concept of organ genera is eliminated for fossil plant, यानी कि इससे पहले क्या था कि फोसिल प्लांट के अलग-अलग ऑर्गन के अलग-अलग नाम थे, जैसे स्टेम को, को देते थे डेंड्रॉन, लीफ को फिल्ला, ये सब हटा दिए गए। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात, the code does not apply to names of organism treated as bacteria, यानी कि बैक्टीरिया को कंप्लीटली एक्सेप्ट डिफाइन कर दिया गया कि बैक्टीरिया पे ये कोड लागू नहीं होगा। देन आफ्टर सिडनी कोड में आ गए हैं अब 1983 के अंदर, और सिडनी कोड में uh, जो वर्क हुआ वो बेसिकली ये सिडनी ऑस्ट्रेलिया में है। सिडनी कोड बेसिकली जो हमारा प्रिंसिपल फोर्थ जो है, फोर्थ, फोर्थ प्रिंसिपल क्या कहता है, the each taxonomic group with a particular circumscription and rank can in any one taxonomic situation bear only one correct name. ये बात पहले भी हुई और यहाँ पर इसको पूरी तरह से डिफाइन कर दिया गया। और 83 के बाद अगला कोड 1988 में आता है, बर्लिन में, यानी कि जर्मनी में है, और इसमें स्पेसिफिका कंजर्वेंडा यानी कि नोमिना स्पेसिफिका कंजर्वेंडा, यानी कि कुछ स्पीसीज के नाम जो पॉपुलर थे उनको भी कंजर्व कर दिया गया, was for the first time introduced at this congress, यानी कि इसको लॉन्च कर दिया गया। एंड 1904 के अंदर हुआ कि द फिफ्टींथ आईबीसी, ये योकोहामा टोक्यो के अंदर, टोक्यो कोड में, it has been translated into Chinese, French, German, Italian, Japanese, Russian and Slovak, यानी कि इसको बहुत सी भाषाओं में ट्रांसलेट रखा गया। और in this code extensive renumbering had taken place and therefore it preface included a tabulation comparing the placement of its provision with those of the Berlin Code, यानी कि जो इसके जो पहले का जो कोड था उसको एक्सप्लेन करा गया और पब्लिकेशन में इन लैंग्वेज को ऐड कर दिया गया, यानी कि जो ओरिजिनल जो आईबीसी था उसको ट्रांसलेट किया। 99 का कोड इंपॉर्टेंट है, सेंट लुइस कोड, और ये अगस्त, जुलाई अगस्त 99 में हुआ मिसौरी में। और इसमें आ, क्या किया गया इंपॉर्टेंट कि the detailed provision of the code is divided into rules set out in article and recommendation, यानी कि रूल्स को आर्टिकल में डिवाइड कर दिया गया। जो बात मैंने शुरुआत में की थी वो रिपीट हो रही है। जो रूल्स को आर्टिकल में डिवाइड किया गया और रिकमेंडेशंस को अलग से सिग्निफिकेंट रखा गया।
और recommendations deal with the subsidiary point, their object being to bring about great uniformity and clearness, especially in future nomenclature. यानी कि रिकमेंडेशंस को इतना हाईलाइट किया गया, यानी कि इतनी इंपॉर्टेंट है कि जो फ्यूचर का जो nomenclature है वो उसमें बहुत बड़ी यूनिफॉर्मिटी हो और बहुत बड़ी स्पष्टता हो। इसके बाद आ, ये वियना में आ गए हैं 2005 के अंदर और inclusion for the first time of a glossary ये हुआ। और भी बहुत सारे अमेंडेड हुए, बट जो आ, सबसे बड़ा फीचर हुआ कि जो ग्लोसरी का इंक्लूजन हो गया, उसमें पहले मैंने बताया तब वहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं preamble यानी कि प्रस्तावना। और प्रस्तावना में सबसे पहले बात ये कही गई कि जो बॉटनी को प्रिसाइज और सिंपल nomenclature सिस्टम की आवश्यकता है। यानी कि ICBN के द्वारा ये कोशिश की गई और ये रखा गया कि जो nomenclature है वो सिंपल हो, सिस्टम पूरा और एग्जैक्ट हो, कहीं पर भी कंफ्यूजन नहीं हो और स्टेबल मेथड हो। मीन्स ऐसा नहीं कि आज कुछ अलग रूल है, उसके बाद कुछ अलग कुछ अलग, तो एक स्टेबल सिस्टम बन जाए। और इसमें सिद्धांत बनाए गए जिसको हम कहते हैं प्रिंसिपल्स। वो जो प्रिंसिपल हैं वो पूरे nomenclature के जितने भी रूल हैं, यानी कि जब भी आपको नामकरण में कोई दिक्कत आती है, तब आप जो भी रूल फॉलो करते हैं, जो भी नियम लगाते हैं, तो वो सारे नियम की जो बैकबोन है वो है प्रिंसिपल्स ऑफ nomenclature. और उस बैकबोन को और अधिक मजबूती देने के लिए, यानी कि उसकी डिटेल स्ट्रक्चर को समझाने के लिए रूल्स बनाए गए और रूल्स को फर्दर एक्सप्लेन करने के लिए आर्टिकल्स बनाए गए। और इसके बाद जो अभी जो लेटेस्ट कोड जिसको हम फॉलो कर रहे हैं, जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो जिसको जिस पे हम बात कर रहे हैं, जिस बेसिस पे, वो है Shenzhen कोड जो चाइना में है, Shenzhen code 2017 2017। IBC 2017 was an extremely successful congress with a record number of participants, 6850 scholars and student and 117 exhibitors, यानी कि एक बहुत बड़ी सक्सेस रही। और इसमें कई डिसिप्लिन पे बात की गई, यानी कि the congress brought together colleagues from many discipline within plant science and specially from systematics, ecology, conservation, mycology, agriculture, horticulture, physiology, palaeobotany, molecular biology, genomics, plant और एनिमल इंटरेक्शन, यानी कि एक वाइड रेंज तैयार की गई और इसमें सेवन प्रायोरिटीज को रखा गया।
और फाइव रिजोल्यूशन को पास किया गया। अब देखते हैं कि ये जो सेवन प्रायोरिटीज क्या हैं। सेवन प्रायोरिटीज हैं पहली, to become responsible scientist and research communities वो pursue plant science in the context of changing the world. ये पहली प्रायोरिटी ये कहेगी कि हम आ, जो हमारा जो वर्ल्ड जो चेंजिंग है उसके अकॉर्डिंग हमें काम करना होगा। नंबर दो कहा गया कि हमें ग्लोबल सस्टेनेबिलिटी को सपोर्ट करना होगा plant science to achieve global, यानी कि जो ग्लोबल सस्टेनेबिलिटी में प्लांट साइंस का कितना कंट्रीब्यूशन हो सकता है इस बात पे फोकस रखा गया। और इसके बाद to cooperate and integrate across nations and regions and to work together across discipline and culture to address common goal, यानी कि ये बात रखी गई कि पूरी दुनिया का एक कॉमन गोल होना चाहिए। और जो नई टेक्नोलॉजीज हैं उसको एक्सप्लोर करने की बात कही गई। और जो inventory of life on earth पे बात हुई और to value document and protect indigenous, यह बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, to value document and protect indigenous traditional and local knowledge about plant and nature, ये बहुत बड़ी बात है। और to engage the power of the public with the power of plant through greater participation and outreach, innovative education and citizen science पे ये बात रखी गई। और इसमें जो रिजोल्यूशन जो थे, ये नंबर वन रिजोल्यूशन है जो आप इसको पढ़ सकते हैं कि पहला रिजोल्यूशन ये कहा गया कि noting with interest the mechanism for creating a framework for future registration of algal और plant name, provisions for improved clarity in the governance of the code and the working of future nomenclature section, यानी कि यानी कि जो ये nomenclature सेक्शंस को बहुत स्ट्रांगली रखा गया। और दूसरा रिजोल्यूशन ये कहा गया कि जेंडर इक्वलिटी का, यहाँ पे एक बात शेयर करना चाहूँगा कि ये देखिए 2017 में आईबीसी जैसा ऑर्गेनाइजेशन, ICBN जैसा organisation gender equality gender equity की बात करता है, तो इसका मतलब है कि जेंडर इक्विटी एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है एज ए साइंटिस्ट और एज ए ह्यूमन बीइंग। इसके बाद जो आईएपीटी का जो चाइना ऑफिस है इसके बारे में रिजोल्यूशन लिया गया और Shenzhen डिक्लेरेशन को अडॉप्ट किया गया, Shenzhen declaration to adopt the Shenzhen declaration and its seven priorities. और ये भी रखा गया लास्ट कि अगला जो आईबीसी है 2023 में, 2023 के आईबीसी की बात की गई, जो ट्वेंटीथ आईबीसी होना था उसको रियो डी जेनेरियो ब्राज़ील में रखा गया और वो अभी पिछले दो की पेंडेमिक सिचुएशन की वजह से वो कैंसिल कर दिया गया। और अभी इस वक्त ये जो हमारा अगला जो आ, कोड है वो मैड्रिड स्पेन में रखा गया है।
2024 में, जुलाई 2024 में। और इसकी डिटेल अभी तक आई नहीं है क्योंकि अभी हम 2021 में चल रहे हैं और जैसे ही आपको आएगी डिटेल मैं कोशिश करूंगा फिर से एक छोटा सा वीडियो बनाने की। वीडियो किसी के काम आ सकता है तो आप शेयर कर दें। और ये वीडियो जो है उन बच्चों के भी के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो टैक्सोनॉमी में इंटरेस्ट रखते हैं। और बच्चों के सवाल होते हैं, स्टूडेंट के सवाल होते हैं कि सर ये जो nomenclature के इतने सारे रूल्स हैं, ये आज का जो सेटअप है वो किस प्रकार से तैयार हुआ, तो ये वीडियो उसका आंसर दे रहा है। जो ऑनर्स के स्टूडेंट हैं उनके लिए वीडियो उनके सिलेबस का हिस्सा है। जो एमएससी बॉटनी के बच्चे हैं, जो हिस्ट्री को जानना चाहते हैं, उनके लिए इम्पोर्टेंट है। और जो स्पेशल पेपर के बच्चे हैं उनके लिए तो ये बना ही बना है। Thank you so much.